बोपाल गैस तरास्दी इस वीडियो में हम आपको उस शक्स के बारे में बताएंगे जिसकी ऊपर इस पूरे कांड का आरोप है उससे संबंदित कुछ ऐसे किस्ते बताएंगे जिसको सुनने के बाद आपके भी कांड खड़े हो जाएंगे उस रात भोपाल की जनता अपने आखों में कल के सपने लिए सोई थी लेकिन किसे पता था कि वो कल कभी आएगा ही नहीं उस रात यूनियन कारबाइट फैक्टरी से लीक हो रहा था मिथाईल आईसो साइनेट गैस ये एक ऐसा गैस है जो आपके फेफडों में से ऑक्सिजन को बाहर निकाल देता है और धीरे धीरे करके आप अपने जान से हाँ धो बैठते हैं लेकिन बड़ा सवाल यहां यह है कि आखिर यह हुआ कैसे और किस ने किया किस ने भोपाल को मरखट बना दिया तो बॉस उसका नाम है वारन एंडरसन जो की यूनियन कारबाइट फैक्टरी का मालिक था और गैस वाट हमारे पूर्व पीम राजीव गांधी के काफी अच् जो है वो रहसमाई है कि आखिर वारन आचानफ से गायब कहां हो गया कहां छोड़िये भोपाल से कैसे गायब हो गया इसका जवाब भी जो है हम आपको इस वीडियो में सुनाएंगे दोस्तो जानकारी के अनुसार लोकसभा में एक चर्चे के दौरान पूर्विदेश मंतरी शुश्मा स्वराज ने विपक्ष के सवालों के जवाब में भोपाल गैस कांट के मुख्या आरोपी वारन को भारत से बाहर भेजने में ततकालिन सरकार और राजीव गांधी के हा वापस लोट करके ही नहीं आए अब इस पूरे मामले को समझने के लिए आपको थोड़ी सी क्रोनोलोजी जाननी होगी हमारे रिपोर्ट के मुताविक तीन दिसंबर 1984 की राद भोपाल में यूनियन कारबाइट कंपनी से जहरीली गैस का रिसा हुआ और करीब 15,000 लोगों क की मौत हुई यूनियन कारबाइट और इसके CEO वारेन एंडर्सन की खिलाफ लोगों में काफी जादा गुस्सा था और 3 दिसंबर की शाम में हनुमान गंज पुली स्थाने में उनके खिलाफ केस दर्ज हो गया डॉन कर्जमेन की बुक दे किलिंग विंड के मुताबिक एंडर्सन अपने कुछ सयोगियों के साथ 7 दिसंबर की सुभा 9 बजे इंडियन एरलाइन्स की विमान से भोपाल पहुँचे एरपोर्ट पर ततकालीन SP स्वराचपुरी और DM मोती सिंग ने उन्हें रिसीव किया फिर उसे दिन सुभा करीब 11 बजे भोपाल के SP और DM वारिन को एक सफेद अमबैस्डर कार में यूनियन कारबाइट के रेस्ट हाउस ले गए और वहीं से हिरासत में लिये जाने की जानकारी दी गए तोपहर में CM अर्जुन सिंग मद्यप्रदेश में एक रैली को संबोधित कर रहे थे तब एक फोन आया और अंडर्सन को ततकाल रिहा करने के आदेश दिये गए तोपहर साड़े तीन बजे अंडर्सन को भुपाल के SP ने बताया कि सरकार ने आपको दिल्ली भेजने के लिए एक विशेश विवस्था की है जहां से आप अमेरिका के लिए लोट सकते हैं उसके बाद 25,000 रुपे का बॉंड और कुछ जरूरी कागुजों पर साइन करने के बाद अंडर्सन ततकालीन मुख्यमंत्री अर्जुन सिंग और राजीव गांधी की मदद से दिल्ली फिर अमेरिका के लिए उड़ गए ततकालीनेसपीस वराजपुरी उसे छोड़ने के लिए भी गए थे बॉंड्स में अंडर्सन के ट्राइल के दौरान कोट में आने की बात कही गई थी लेकिन वो भारत ही नहीं लोटे और 9 फरवरी 1989 को CGM कोट ने अंडर्सन के खिलाफ गेर जमानती वारिन जारी कर दिया उसे एक फरवरी 1992 को भगोड़ा भी घोशित कर दिया क्या 39 सितंबर 2014 को लोरिडा में एक नर्सिंग होम में अंडर्सन के मौद की खबर आए जिसका पता हमें एक महीने बाद चला गठन किया गया आयो के सामने ततकालीन SP स्वराजपूरी ने कहा कि उन्हें अंडर्सन की गिरफतारी के लिए लिखित नहीं बलकि मौखिक तौर पर आदेश दिये गये थे और उनको ये आदेश जो है वो उनकी वायरलेस सेट पर मिला था जिसके कारण उन्होंने एंडर् लोग ऐसे थे जिन्होंने इस भोपाल गैस तासिदीरी में अपनी जो जान है वो गवा दी और आप विश्वास नहीं करेंगे लेकिन भोपाल के आप वो हवा में अभी वो जहर कायम है कुछ जेनुरेशन ऐसे भी है जिनके जो बच्चे हो रहे हैं वो किसी रूप से चाल गरली देखना होगा